हेलो फ्रेंड्स, एक धुआंधार आईपीएल के शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ गए हैं आपके साथ रैरियो का कंटेंट लेकर। तो पहले तो अगर आपने साइन अप नहीं किया है तो आप अभी के अभी कर लीजिए, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आपको मिल जाएंगे अपने फ्री के रुपीज़ 1600। तो आपने क्लेम नहीं किए तो अभी के अभी जल्दी से जल्दी कर लो। अब याद रखिएगा कि आप ये पूरा वीडियो एंड तक सुनिए। मुझे काफ़ी लोगों की क्वेरीज दिखी on the community and also via tweets कि क्या है ये टैक्स का सिस्टम, कैसे चलेगा एंड कैसे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होंगी। तो मैं वही चीज़ में आपको हेल्प करने आया हूँ। तो आप में से कई लोग इस बात पे कंफ्यूज हो कि रैरियो पर टैक्स का सिस्टम कैसे चलेगा, आपकी लाइबिलिटी क्या बनेगी टुवर्ड्स द गवर्नमेंट. तो पहले तो मैं ये चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि जैसे दूसरे ऐप्स पे आप टैक्स भरते हो, सिमिलर तरीके से आपको यहाँ भी टैक्स देना होगा टू the government जब आप अपनी ईयरली आईटीआर फाइल करते हो। अब आप कंफ्यूज होंगे क्योंकि बहुत सारे apps TDS immediately deduct कर देते हैं, करेक्ट? बट लास्ट ईयर तक ये रूल नहीं था। ये बजट जो लास्ट वाला बजट आया था इन फेब, तब ये रूल बदला कि टैक्स एट सोर्स काटा जाएगा। उसके पहले जो भी आपकी विनिंग्स होती थी उसको आप at the time of ITR he file करते थे, अनलेस एंड अनटिल आप वो ग्रैंड लीग में 10,000 या ऊपर का अमाउंट जीतते थे। बट जो भी आपकी स्मॉल लीग की विनिंग होती थी वो सारा टैक्स आप तभी ही भरते थे at the end of the financial year. At least जो लोग वो टैक्स भर रहे थे उन्हें ये बात लागू ही पता है। तो उसी तरीके से वो रूल अभी के लिए रैरियो के लिए सेम ही रहा है। वो वर्चुअल डिजिटल एसेट्स में वो रूल अब तक बदला नहीं है। एंड याद रखिएगा ये कोई एक्सक्लूसिव रूल नहीं है, ना ये रैरियो का रूल है, ना ये मेरा रूल है, ये गवर्नमेंट का रूल है एंड हमें ऑब्वियसली उस चीज़ के साथ कंप्लाई करना पड़ेगा। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा एंड समझा दूंगा, सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दूंगा। तो पहली चीज़ तो एनी इनकम या any profit from player cards that would be sold by the users would attract any would attract taxability under the VDA provisions. VDA provisions क्या है? Virtual digital assets. तो जैसे हम स्टार्ट से कह रहे हैं ये एक एसेट है, क्यों? क्योंकि इसे वर्चुअल डिजिटल एसेट जाना जाता है under section 115 BBH of the Indian tax laws. अब ये सेक्शन क्या कहता है कि any person having income from the sale of these cards would be subject to a levy tax of flat rate of 30%. अब इसका क्या मतलब है कि जो भी आपकी विनिंग्स है वो विनिंग अमाउंट पे आपको वो फ्लैट 30% देना होगा। ये है गवर्नमेंट का रूल अंडर द प्रोविजन. तो ये एक पार्ट है प्रॉफिट पे, ये आप ये जो आपकी जो कार्ड से विनिंग्स होती है ये उसकी बात हो गई। अब उसके अलावा क्या होता है दैट जो भी आप कैश रिवॉर्ड जीतते हो डी थ्री गेम से, उस पर आपको 30% tax under 194 BA of the Indian tax laws भरना पड़ता है। अब ये बात रखिए कि ये टैक्स सबको भरना पड़ता है, चाहे आप इनकम ब्रैकेट के अबव हो, जो टैक्स स्लैब्स होते हैं कि अंडर आई थिंक एक स्पेसिफिक रूल है कि अंडर अ स्पेसिफिक अमाउंट आपको कोई भी टैक्स नहीं भरना अगर आपकी ओवरऑल इनकम वो अमाउंट से नीचे है।
बट इन दिस केस अगर आप समझिए आप, आपकी लाइबिलिटी सिर्फ पाँच हज़ार की भी हुई तो भी आपको उस पर सर्टन अमाउंट ऑफ टैक्स भरना पड़ेगा, चाहे आपका ओवरऑल इनकम वो लेवल के ऊपर हो या नहीं हो। तो ये बात आप प्लीज़ ध्यान रखिएगा। तो आप समझते हैं एक एक करके स्पेसिफिकली कि कैसे कैलकुलेशन होता है। तो अब आपने वो वेबसाइट देखी होगी जहाँ से आपने एक एक्सेल शीट डाउनलोड की होगी रैरियो के वेबसाइट से, टैक्स समरी वाली। अब वो टैक्स समरी वाली जो वेबसाइट है वहाँ से आपको जो भी विनिंग्स थी रैरियो पर वो आपको दिख गई होंगी टोटल विनिंग्स में आपके समरी में। तो वो जो टोटल विनिंग्स वाला अमाउंट है उस पर आपको फ्लैट थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा, चाहे आपने वो अमाउंट विड्रॉ किया हो ना विड्रॉ किया हो, री री इन्वेस्ट किया हो, आपको उस पर फ्लैट थर्टी परसेंट देना है। एंड ये टोटल विनिंग्स पे है, टोटल अर्निंग्स पे नहीं, क्योंकि कई लोग कम्युनिटी में कह रहे थे कि अर्निंग्स पे देना पड़ेगा। नहीं, टोटल विनिंग्स पे देना पड़ेगा, क्योंकि अर्निंग्स अलग है, वो आपके कार्ड से अर्निंग्स प्रॉफिट वगैरह से है, तो वो एक अलग बात है, उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। इसके दो कंपोनेंट्स है, एक है कि आपकी विनिंग से क्या टैक्स लायबिलिटी बनती है, एंड दूसरी कि आपकी प्रॉफिट या लॉस या सेल ऑफ कार्ड से क्या प्रॉफिट बनता है, एंड वो हिसाब से क्या टैक्स बनता है। ठीक है, तो ये एक बात क्लियर हो गई कि जो भी आपकी विनिंग्स है उस पर आपको फ्लैट थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। अब एक बात याद रखिए कि फैंटेसी में हमें ये बात की टेंशन होती है कि प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, क्योंकि वहाँ पे हम एक एंट्री फ़ी देते हैं। बट एज यहाँ हमारा कार्ड कहीं चला नहीं जाता, हमारा कार्ड हमारे साथ ही रहता है, तो कोई भी प्रैक्टिकल एंट्री फ़ी नहीं यहाँ पे। एज हमारा जो कार्ड है उसे एक एज ए एसेट गिना जाता है, एज एंड because कोई एंट्री फ़ी नहीं है, हेंस वो फ्लैट थर्टी परसेंट है। तो समझिए अगर आपको हंड्रेड डॉलर्स के रिवॉर्ड्स मिले हों from the D three game पूरे साल में, तो वो हंड्रेड डॉलर्स के विनिंग्स पे आपको thirty percent which is thirty dollars भरना पड़ेगा। तो it's as clear as that कि विनिंग्स पे ऐसे ही टैक्स वो गिना जाएगा एंड इस पर कोई और कॉम्प्लिकेशन नहीं है। ये हो गई विनिंग्स की बात। अब चलते हैं कार्ड्स के प्रॉफिट की टैक्सेबिलिटी पे। अब ये थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड है तो इसे ध्यान से सुनेगा, दो एक दो बार चाहिए तो रिपीट करके देख लेना। मैंने साथ साथ में एक टेबल भी लगाया आगे, उससे आपको बातें थोड़ी क्लियर होती जाएंगी। तो अब चलते हैं विनिंग कार्ड्स की तरफ। टैक्सेबल इनकम कार्ड्स पे कैसे गिना जाएगा? Selling price minus purchase price. तो समझिए आपने कार्ड बेचा एक सौ दस डॉलर में, खरीदा था सौ डॉलर में, तो वो हिसाब से आपकी टैक्सेबल इनकम कितनी हो गई? दस डॉलर। बेसिकली जितना आपने खरीदा माइन जितना आपने बेचा माइनस जितना आपने खरीदा, उतना हुआ आपका profit. Tax payable into thirty percent minus T D S. अब ये टी डी एस कहाँ से आ गया? जब आपने कार्ड्स ली, जब आपने कार्ड्स बेचे थे तब one percent T D S Rario already आपके बिहाफ पे डिपॉजिट कर चुका है गवर्नमेंट को। मे बी आपको ये बात पता ना हो, बट अभी आपको बता रहा हूँ कि जो भी आपने वो कार्ड बेचा तब एक percent T D S Rario already रख चुका है आपकी तरफ से, गवर्नमेंट को दे चुके हैं वो पैसे। तो वो जो है वो आपको गिनती किए जाएंगे। जब आप वो टेबल देख लोगे आपको वो बात भी समझ में आ जाएगी।
तो एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। समझिए राज ने बाय किया एक two card advantage pack Rario के प्लेटफॉर्म से ग्यारह डॉलर के लिए। सपोज आप ये समझ लीजिए कि पहला कार्ड राज ने बेच दिया वापस पचास डॉलर के लिए। तो अज्यूम करते हैं कि एक कार्ड का प्राइस था छः डॉलर, मतलब मैं राउंड फिगर गिन रहा हूँ, eleven divided by two five and half है। अभी फॉर ईज ऑफ कैलकुलेशन उसे छः समझ के चलते हैं। तो फिफ्टी माइनस सिक्स पे एट the rate thirty percent कितना हुआ, फोर्टी फोर डॉलर्स है आपका फिफ्टी माइनस सिक्स। अब उस पर आप एट the rate thirty percent करोगे तो थर्टीन पॉइंट टू डॉलर्स हुआ आपका टैक्स उस स्पेसिफिक प्रॉफिट पे। तो अब समझिए राज यूटिलाइज कर चुके हैं उस स्पेसिफिक अमाउंट पे तीन डॉलर का Rario bonus and net amount उन्होंने भरा आठ डॉलर। तो बहुत बार हमने ऐसा किया करेक्ट कि इलेवन डॉलर का पैक था उसमें से हमने तीन डॉलर का बोनस यूज़ कर लिया तो आठ डॉलर का हो गया प्राइस। तो the purchase price of the pack in that case would be eight dollars. तो पहले केस मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बोला कि फिफ्टी माइनस सिक्स, क्योंकि मैं अज्यूम कर रहा था क्योंकि कि आपने एक पैक लिया ग्यारह डॉलर का, बट ये केस में समझिए आपने वो पैक खरीदते टाइम बोनस यूज़ किया हुआ है, तो फिर वो तीन डॉलर्स वहाँ से कट जाएगा। तो फिर वो हो जाएगा instead of fifty minus six it will end up becoming fifty minus four, क्योंकि eight divided by two is four. ये बात हो गई क्लियर। अब the purchase price of the pack would be eight and because of that वो कार्ड का प्राइस रिड्यूस हो जाएगा। तो instead of counting round figure as six हम उसको काउंट करेंगे राउंड फिगर एज फोर। अब अगर रैरियो ने उस पर मार्केट प्लेस फी डिडक्ट किया है तीन डॉलर का एंड रेमिट आपको फोर्टी सेवन ही हुआ है, तो बहुत बार ऐसा होता है कि हमने कार्ड बेचा सौ डॉलर का बट कुछ रैरियो की फ़ी उस पर कट जाती है, तो वो सेलिंग प्राइस फिर भी हम उसको फिफ्टी ही कंसिडर करेंगे क्योंकि ये गवर्नमेंट का रूल है। As per income tax laws for VDS कोई भी एक्सपेंस वहाँ पे नहीं गिना जाएगा except for the cost of purchase as allowed deduction to the user. तो यहाँ पे आप डिडक्शन क्या चीज़ गिन सकते हो, सिर्फ जो आपने उसमें पैसे डाले, जो आपके वॉलेट में पैसे थे वो आपने डाले ना, आप मार्केटिंग जो क्रेडिट है जो बोनस है उसको नहीं आप डिडक्ट कर सकते, एंड मार्केट प्लेस का जो फी है उसका आप नहीं डिडक्ट कर सकते। तो just to put it back to you in round figure, समझिए आपने पैक लिया इलेवन डॉलर्स का एंड उसमें से आपने पे किए तीन डॉलर्स बोनस, तो वो केस में आपका पैक का कॉस्ट हो जाएगा आठ डॉलर्स। एंड अभी अगर हम उस पर प्रॉफिट गिन रहे हैं, समझिए आपने एक कार्ड बेच दिया उस पैक में से पचास डॉलर के लिए, हम कहाँ से कॉस्ट गिनेंगे, eight divided by two, four dollars हम गिनेंगे उस कार्ड का कॉस्ट, एंड फिफ्टी माइनस फोर, forty six पे एट the rate thirty percent आपको टैक्स भरना है। ये हो गई बात क्लियर। अब चलते हैं उस पार्ट पे कि मैंने आपको कहा कि certain amount of TDS has been deposited by Rario. तो as per the provision of section one nine four S of the Indian tax laws, मार्केट प्लेस की जो ट्रेड्स है उस पर one percent on the sale price of the card has to be deducted by the user when they are selling the card. So the user will get a credit of 1% TDS जब फाइनल टैक्स लायबिलिटी डिडक्ट होगी। तो जैसे मैंने कहा कि एट द रेट थर्टी परसेंट हम जो ले रहे हैं वो अमाउंट पे समझिए थर्टीन एंड हाफ पे अगर रैरियो ऑलरेडी एक वन परसेंट डिडक्ट कर चुका है, आपके लिए डिपॉजिट कर चुका है, तो वो स्पेसिफिक अमाउंट में से वो वन परसेंट कट जाएगा जो आपको वापस नहीं भरना पड़ेगा। ये हो गया पूरा का पूरा ब्रेकअप। तो ये हो गई बात, रैरियो ने वो जो टैक्स लाइबिलिटी भर दी है आपके लिए on the behalf of the user, वो सेम चीज़ वो ऑलरेडी गवर्नमेंट के साथ डिपॉजिट कर चुके हैं। So users won't have deduction from the rest of the sale consideration receive from the sale of the card. Accordingly जो ग्रॉस प्रिंसिपल है वो अप्लाई होगी एंड जो कॉन्सेप्ट है of grossing up in TDS वो एडजस्टमेंट इसलिए होती है टू इंश्योर कि जो रेसिपेंट है इनकम वो पूरी रिसीव करें जो उनको ड्यू हो, even after deducting the applicable tax. जो टैक्स आपको एप्लीकेबल है उसमें से वो टीडीएस कट जाएगा। अब ये टेबल से समझ जाते हैं कि जो मैं आपको पहले शब्दों में समझा रहा था वो अब आपके सामने इसी टेबल से आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा कि सेल ऑफ द प्राइस है, sale sale card of the price है पचास डॉलर, उसमें से ग्रॉस्ड अप इनकम है आपकी fifty point five, TDS deposited by Rario is point fifty and आपकी परचेज प्राइस जैसे हमने गिनी थी पहले कि अगर आपने मार्केटिंग बोनस नहीं यूज़ किया है छः डॉलर, तो अब टैक्सेबल इनकम कितनी हो गई इस पर फोर्टी फोर पॉइंट फाइव एंड वो फोर्टी फोर पॉइंट फाइव पे आप एट द रेट थर्टी परसेंट करोगे तो अमाउंट कितना आएगा थर्टीन पॉइंट थ्री फाइव। वो थर्टीन पॉइंट थ्री फाइव में से रैरियो आपके लिए ऑलरेडी पॉइंट फाइव भर चुका है, तो आपको भरना है नेट टैक्स पेबल ट्वेल्व पॉइंट एट फाइव। अब जब आप अपनी एक्सेल शीट देखोगे जा जाके वहाँ पे सारे के सारे कैलकुलेशंस आपको ऑलरेडी बता दिए गए हैं कि आपने कितने में वो कार्ड को लिया, कितने में बेचा, कितना प्रॉफिट है एंड कितना टीडीएस ऑलरेडी वो भर चुके हैं आपके लिए। तो अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली जाके वो एक्सेल शीट खोलनी है, एट द रेट थर्टी परसेंट डालना है प्रॉफिट वाले कॉलम में एंड माइनस करना है अपना TDS and equals to करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपका टोटल टैक्स लायबिलिटी कितना है। तो ऊपर वाला जो कॉलम है वहाँ पे उस स्पेसिफिक शीट में, वहाँ पे आपको ये भी दिख जाएगा कि टोटल प्रॉफिट कितना है आपके सेल ऑफ कार्ड्स में से एंड टोटल टीडीएस रैरियो आपके लिए कितना ऑलरेडी डिपॉजिट कर चुका है। तो जितना वो अमाउंट ऑलरेडी डिपॉजिट कर चुके हैं वो आपको वापस भरने की ज़रूरत नहीं है। वो टोटल प्रॉफिट में जब आप एट द रेट थर्टी परसेंट करोगे एंड टोटल टीडीएस डिडक्ट करोगे, जो बाकी का अमाउंट बचेगा वही आपको भरना है। तो ये है ओवरऑल सिस्टम कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। बट एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो लॉस में आपने कार्ड्स बेचे उस पर ऑफ सेटिंग करना नहीं अलाउड है। एंड वापस ये बात ध्यान रखिएगा कि एक गवर्नमेंट रूल है, ये रैरियो का रूल या मेरा रूल नहीं है।
तो समझिए आपने एक कार्ड लिया, अब समझ लेते हैं कि आपके पास एक चार कार्ड्स का सेट है एंड वो कार्ड्स में से समझिए आपने तीन कार्ड्स को बेचा है प्रॉफिट में, एक कार्ड को बेचा है लॉस में, तो उस केस में क्या होगा। तो एक कार्ड आपने बेचा समझिए पचास डॉलर के प्रॉफिट में, दूसरा कार्ड दस डॉलर के प्रॉफिट में, तीसरा कार्ड वापस पचास डॉलर के प्रॉफिट में एंड चौथा कार्ड दस डॉलर के लॉस में। तो वो केस में क्या होगा, पहले कार्ड पे पचास पे आपको थर्टी परसेंट भरना है, दूसरे पे दस पे थर्टी परसेंट भरना है, तीसरे पे पचास पे थर्टी परसेंट भरना है, बट चौथे पे आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो जो आपका टोटल टैक्सेबल इनकम होगा वो होगा fifty plus ten plus fifty, एक सौ दस, ना कि सौ, क्योंकि वो दस कट करना अलाउड नहीं है। एंड इससे एक और बड़ी सीख मिल जाती है हमें कि अब हमें और ध्यान से ट्रेड करना है कि क्या ये रूल है एंड वही हिसाब से हमें अपनी ट्रेडिंग भी करनी है। बट अभी के लिए जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, वो जो दस आपकी लॉस है वो आप यहाँ से नहीं काट सकते हो, क्योंकि यही गवर्नमेंट का रूल है कि टैक्सेबल इनकम जो आपके टोटल प्रॉफिट्स है उस पर ही है, Loss Offsetting अलाउड नहीं है। तो ये है टोटल सिस्टम कि कैसे आपको कार्ड्स पे टैक्स कैलकुलेट करना है, कैसे आपको विनिंग्स पे टैक्स कैलकुलेट करना है। उसके अलावा कई लोगों का ये भी सवाल था कि जो डब्ल्यू एच टी सर्टिफिकेट्स थे of the C P L twenty twenty two, तब जो विनिंग्स पे भी टैक्स डिडक्ट किया था उसके टी डी एस सर्टिफिकेट्स आपको कैसे मिलेंगे। तो काफ़ी लोगों को वो ऑलरेडी सारे यूज़र्स को ईमेल कर दिया चुका है, बट अगर आपको नहीं मिला है आप जाके कस्टमर सपोर्ट को रीच आउट कर सकते हो, वो आपको एक कॉपी सीधे के सीधे वहीं पे प्रोवाइड कर देंगे। एंड उसके अलावा ऑब्वियसली जो टैक्स समरी है, जैसे मैंने रेफर किया उसको through out this specific summary, आप वो एनुअल समरी से समझ जाओ कि, कि मार्केट प्लेस ट्रेड से आप आपकी क्या है प्रॉफिट, क्या है विनिंग्स, विनिंग्स पे आपकी क्या टैक्स फाइलिंग्स है, वो जो टैक्स समरी है उससे आप पूरी बात समझ जाओगे। Users would have already received the TDS certificate for each quarter, वो बात आप याद रखिएगा। एंड अगर आपके पास नहीं पहुंची है टीडीएस सर्टिफिकेट तो आप रैरियो को रीच आउट करिए एंड वो आपको एक कॉपी दे देंगे कस्टमर सपोर्ट के द्वारा। एंड उसके अलावा वो लोग प्लान ये भी कर रहे हैं कि एक टैब आ जाएगा वेबसाइट पर जल्द, जहाँ पे आप टीडीएस सर्टिफिकेट डायरेक्टली ही डाउनलोड कर पाओगे। तो ये रहा ये वीडियो, I hope आप सबको मदद हो गई एंड समझ में आ गया कि कैसे आपको टैक्स कैलकुलेट करना है। फिर से आपको एक समरी दे देता हूँ, जो भी आपकी टोटल विनिंग्स है, जो वो समरी कॉलम में थी, वो टोटल विनिंग्स पे आपको फ्लैट थर्टी परसेंट टैक्स भरना है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जो आपके कार्ड्स पे प्रॉफिट्स है वो प्रॉफिट्स पे आपको थर्टी परसेंट टैक्स भरना है प्रॉफिटेबल कार्ड्स पे। एंड जो भी वो थर्टी परसेंट है उसमें से one percent T D S already आपके लिए डिपॉजिट कर दिया चुका है।
by Rario to the government. And वो आपको कैसे पता चलेगा कितना अमाउंट है, वो भी उस टैक्स समरी वाले शीट में मेंशन्ड है, उसकी भी जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में छोड़ रहा हूँ। एंड तीसरी एंड बहुत इंपॉर्टेंट बात कि जो भी प्रॉफिट्स है, प्रॉफिट वाले कार्ड्स पे आपको टैक्स भरना है, बट जो लॉस वाले कार्ड्स है वहाँ आपको ऑफसेटिंग अलाउड नहीं है एज पर द गवर्नमेंट. तो ये कुछ की बातें हैं, प्लीज़ इन बातों को याद रखिएगा। उसके अलावा आपके कोई भी सवाल हो तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो एंड मैं रिक्वेस्ट कर दूंगा उनकी टीम को, रैरियो की टीम आपके सारे के सारे क्वेरी सॉल्व कर लेगी। थैंक यू सो मच आप सबके विश्वास के लिए एंड जल्द ही मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.